हेलो दोस्तों, अगर आप भी रोज़ रोज़ के नाश्ते खा खा कर ऊब चुके हैं तो चलिए आज बनाते हैं कुछ डिफरेंट सा और आसान सा। एकदम घर के सामान से बनने वाला नाश्ता है और बहुत इजीली और मिनटों में बनकर तैयार हो जाता है। तो चलिए देर किस बात की स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर लेंगे एक ग्राइंडर जार, उसमें डालेंगे हम एक कटोरी सूजी या फिर एक कप सूजी, दोनों मेजरमेंट में से आप कुछ भी ले सकते हैं। बारीक वाली सूजी है ये, आप मोटी पतली कोई भी हो वो चलेगी क्योंकि करनी हमने यहाँ पर ग्राइंड ही है। साथ में हम ऐड करेंगे, अगर हमने एक कप सूजी ली है तो हमने यहाँ पर लिया है एक चौथाई कटोरी आटा। आटा अच्छे से आप यहाँ पर छान के लीजिएगा, गेहूँ का आटा है। और थोड़ा ही डालेंगे हम यहाँ पर अदरक और थोड़ी डालेंगे हम यहाँ पर मिर्ची। अदरक मिर्ची आप अपने हिसाब से ले सकते हैं क्योंकि इसका नाश्ते में टिंट बहुत अच्छा जाएगा, तो डालिएगा ज़रूर। साथ में डालेंगे टेस्ट अकॉर्डिंग नमक और साथ में डालेंगे इसमें चार चम्मच दही। मेरा मीठा वाला ताज़ा दही है तो मैं चार चम्मच ऐड कर रही हूँ। अगर आपके पास ज़्यादा खट्टा दही पड़ा है तो आप यहाँ पर दो चम्मच भी ऐड कर सकते हैं। और साथ में डालेंगे इसमें थोड़ा सा पानी, ज़्यादा नहीं, बिल्कुल थोड़ा सा ही पानी डालना है। उसी कटोरी से मैं डाल रही हूँ जिससे मैंने दही डाली है। अब इसका बना लेंगे हम एक पीस कर बारीक पेस्ट और एक छलनी से एक बाउल में हम इसको अच्छे से छान लेंगे। वैसे तो ये काफ़ी बारीक पीसा है, मैंने अच्छे से पीस लिया है, पर फिर भी सेफ्टी के लिए हम इसको छान लेंगे। तो जो भी इसमें कुछ मोटा-मोटा रह गया होगा वो इसके अंदर ऊपर ही आ जाएगा। ये देखिए बिल्कुल इस तरीके से। ज़्यादा मसाले हम इसमें कुछ भी ऐड नहीं करेंगे, बिल्कुल सिंपल तरीके से इसे बनाएंगे। तो एक चौथाई चम्मच इसमें डाली है मैंने यहाँ पर कुटी हुई मिर्च या फिर चिली फ्लेक्स, और थोड़ा ही डालेंगे हम इसमें हरे धनिए की पत्तियाँ बारीक कट कर। अब इन सारी चीज़ों को हम यहाँ पर दे देंगे अच्छा सा मिक्स। कुछ भी फालतू मसाले हमें इसमें ऐड नहीं करने हैं। इस नाश्ते का एक अपना टेस्ट और फ्लेवर होता है, तो सिर्फ यही दो चीज़ें लास्ट में इसमें जाएंगी। हमें इसमें कुछ भी और ऐड नहीं करना है, ना इनो करना है, ना सोडा करना है। और इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो ऐसी ही होनी चाहिए, मतलब ये है थोड़ा सा रनिंग वे में होना चाहिए ये, ना तो ज़्यादा पतला और ना ही ज़्यादा गाढ़ा। बिल्कुल इस तरीके का ये पेस्ट बनकर हमारा रेडी होना चाहिए। तो चलिए अब ले लेते हैं हम यहाँ पर एक छलनी, स्टीमर वाली छलनी या इस तरह की सिंपल छलनी सभी के घर में होती है। और इसको हम रैप कर लेंगे इस तरह से। रैप करने के बाद इसमें करने हैं हमें दो तीन जगह छेद, तो आप यहाँ पर टूथपिक या सुई से भी कर सकते हैं, कहीं कहीं करने हैं। तो चलिए गर्म पानी हमने गैस पर चढ़ा दिया था और इस छलनी को रख देंगे उसके ऊपर। इस तरीके से आराम से सेट हो जाए, हिले डुले ना, इस तरीके से सेट करना है। अब जो मिश्रण हमने बनाकर तैयार करा है उसका एक चमचा इस तरीके से भरते हुए हमें इस तरीके से फैलाना है। बहुत ईजिली फैल जाता है, ऐसा कुछ नहीं है जैसे डोसा वगैरह बनाने के लिए मशक्क़त करनी पड़ती है।
ये रनिंग वे में है तो बहुत आसानी से फैल जाएगा। तेज आंच पे पानी में अच्छे से उबाल आ रहा हो जब भी हमें इसे फैलाना है। और ये देखिए कितनी जल्दी इसने कलर चेंज कर लिया है। कलर चेंज करने का मतलब ये है ये अच्छे से पक चुका है, सूख चुका है। बस एक किनारा उठाते हुए आप इसको बहुत ईजिली, बहुत आसानी से इस तरीके से उठा पाएंगे, बिल्कुल भी इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। बस इसी तरीके से ही हमें सारे मिक्सचर के इस तरीके से यहाँ पर शीट्स तैयार कर लेनी। और देखिए कितनी बारीक और कितनी स्मूथ बनकर रेडी हुई है, कुछ भी दिक्कत नहीं आएगी जब आप अपने से ये बनाएंगे। तो चलिए एक हमारी रेडी हो गई है। इसी तरीके से हम सारे मिक्सचर की शीट्स यहाँ पर रेडी कर लेते हैं। और ये देखिए कितनी सारी शीट्स हमारी मिक्सचर में से बनकर रेडी हो गई है और कितनी कलरफुल शीट्स रेडी हुई हैं, देखकर आपको पता ही लग रहा होगा। तो चलिए एक शीट्स हम यहाँ पर ले लेते हैं। अब इसका हम क्या करेंगे, जैसे कि शीट मैंने इस तरह से रखी है, हमें ये इस तरीके से ना रखकर रखनी है दूसरी साइड से, यानी कि उल्टी साइड से। जो पीछे वाली जो साइड है वो हमारी ऊपर आनी चाहिए। और इसको करना है हमें इस तरीके से फोल्ड। हमें इसमें कोई स्टफिंग वगैरह नहीं भरनी है, बस इस तरीके से बारीक बारीक फोल्ड करते जाना है। और ये हमारी अपने आप ही ऑटोमेटिकली चिपक जाएगी। ऐसा नहीं है कि ये खुल जाएगी, ना हमें इसमें पानी लगाने का झंझट है, ना कोई स्लेरी लगाने का झंझट है। सारी शीट्स के रोल बनाकर यहाँ मैंने रेडी कर लिए थे। अब लेंगे चाकू और एक शीट में से इस तरीके से मैंने तीन पीसेस निकाल लिए हैं। आप चाहें तो यहाँ पर थोड़े छोटे-छोटे पीसेस भी निकाल सकते हैं, आप अपनी मनपसंद आकार यहाँ पर दे सकते हैं। तो मैं एक रोल में से तीन पीस ही यहाँ पर निकालूंगी। बस इसी तरीके से सारे रोल्स में से मैं यहाँ पर पीसेस निकाल के रेडी कर लूँगी। तो ये देखिए रोल हमारे यहाँ पर रेडी है। अब चढ़ा लेते हैं गैस पर एक पैन या कढ़ाई और उसमें डालेंगे बिल्कुल थोड़ा सा ऑयल। ज़्यादा ऑयल डालने की बिल्कुल भी यहाँ ज़रूरत नहीं है। इस नाश्ते को हम बहुत हेल्दी तरीके से बना रहे हैं। एक चौथाई चम्मच इसमें ऐड करेंगे हम सरसों के दाने और साथ में ही हम ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच सफ़ेद तिल। ये पूरी तरह ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो बेशक से ज़रूर डालें। इससे नाश्ते में कलर और फ्लेवर बहुत अच्छा जाएगा और देखने में भी अट्रैक्टिव लगेंगे। दोनों चीज़ें हमारी अच्छे से जब यहाँ पर तड़क जाए,
साथ में ही हम ऐड करेंगे कुछ कड़ी पत्ते जो बिल्कुल फ्रेश हैं और साथ में ही ऐड करेंगे कुछ हरी मिर्ची। हरी मिर्ची आप यहाँ पर कट कर कर अपने हिसाब से कम या ज़्यादा ले सकते हैं। मुझे ये नाश्ता थोड़ा स्पाइसी ही पसंद है तो मैंने थोड़ी ज़्यादा डाली है, आप कम भी डाल सकते हैं। और जो रोल हमने यहाँ पर बनाकर तैयार करे हैं उनको हम यहाँ पर ऐड कर देंगे। सारे रोल्स एक बार में ही हमने यहाँ पर ऐड कर दिए हैं। अब इनको इस तरीके से हम सौटे कर लेंगे।
जिन चीज़ों का हमने इसमें तड़का लगाया है वो चीज़ें इसमें आसानी से कोट हो जाए, इस तरीके से हमें इसको सौटे करना है। और ये देखिए, या तो आप स्पैचुला से भी कर सकते हैं इस तरीके से। ज़्यादा हमें इसमें कुछ भी नहीं करना, सिर्फ एक या डेढ़ मिनट के लिए हमें इसको सौटे करना है। और ये देखिए गर्मा गर्म हमारा स्टाइलिश नाश्ता बनकर तैयार हो गया है और बहुत हेल्दी वाला नाश्ता है। आप इसको सुबह के breakfast में या फिर शाम की हल्की फुल्की भूख में भी बना सकते हैं और बहुत ईजिली और बहुत आसानी से बनकर तैयार हो जाता है।
अगर एक बार आपने ये बना लिया, आप इसको रोज़ बनाना चाहेंगे, इस तरीके का ये नाश्ता है। बाहर जाकर महंगे महंगे नाश्ते खाने से अच्छा एक बार आप इसे ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलते हैं नए दिन नई रेसिपी के साथ। वीडियो देखने के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।